Hello foodies, welcome to my channel. मेरा नाम है आरती और आज ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मैजिकल drink. आज मैं कोई फूड वीडियो या कोई भी खाने पीने की वीडियो नहीं शेयर करने वाली, क्योंकि मैं इस drink को डेली लेती हूँ और मुझे काफ़ी फ़ायदा भी इसमें दिखा है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ, because काफ़ी लोग होते हैं ऐसे जो यूट्यूब पे कुछ ना कुछ ढूंढते रहते हैं, हमें हीमोग्लोबिन कैसे बढ़ाना है, ब्लड की कमी को कैसे पूरा करना है। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। तो वीडियो को आप ज़रूर पूरी देखिएगा और अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये दो हमारे पास drink है, एक है हमारा अंजीर का पानी, दूसरा है हमारा बीटरूट का juice. अब आप कहेंगे जी ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है, ये तो हम वैसे भी पी सकते हैं या पीते ही थे, लेकिन नहीं, इसमें मैं आपको पूरा एक तरीका बताऊंगी कि अगर आपके शरीर में iron की कमी है तो आपको किस तरीके से उसको 20 से 22 दिन में बढ़ाना है, जिससे कि हीमोग्लोबिन की कमी भी ना हो शरीर में और बहुत हेल्दी तरीके से आप अपने शरीर में इन चीज़ों को डाल सकते हो। आपको इसमें कोई चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है, कोई नमक डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो बहुत हेल्दी तरीके से हम इसको यूज़ करेंगे। तो चलिए हम पहले तो अंजीर का जो पानी है उसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ना मेरे पास पूरी दो जो जैसे रस्सी आपको दिख रही होंगी, ये अंजीर की थी। अब मैं रहती हूँ यहाँ दुबई में, तो यहाँ जो अंजीर है चाहे ड्राई फ्रूट्स है बहुत मतलब अच्छे खासे मिल जाते हैं, बहुत ही फ्रेश मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, रात को ना मैं डेली पानी में भिगो के रख देती हूँ दो अंजीर को। अंजीर की जो तासीर होती है गाइस वो बहुत गर्म होती है, तो हमेशा आपने इनको पानी में भिगो के ही खाना है, या आप इनका drink भी अगर पी रहे हो तो आपने रात को इनको भिगो के और सुबह फिर उसका पानी पी लेना है। तो ये जो मेरे पास अंजीर है इनका मैंने पानी डाल दिया है ग्लास में, ठीक है। अब ये जो पानी है ना, आपने क्या करना है, सुबह जब आप उठते हो तो बिना कुछ खाए आपने इस drink को पी लेना है। अगर आपको लग रहा है कि जो drink है वो थोड़ा सा मीठा है तो आप उसमें थोड़ा सा और पानी नॉर्मल सा ऐड कर लीजिए, बट उसमें कुछ भी नमक या चीनी आपने ऐड नहीं करनी है, तो मतलब नहीं करनी है। फिर जो ये दो अंजीर आपको दिख रहे हैं, इनको आप चाहे तो ऐसे ही खा लीजिए पीने के बाद, या फिर आप इनको रात को जैसे दूध पीते हो या घर में कोई भी दूध पीता है तो उस दूध में आप इसको डाल दीजिए, ठीक है, उसमें भी ये बहुत अच्छा रहेगा। तो iron की मात्रा का तो ये बढ़ाता ही बढ़ाता है। अब इसके साथ साथ हम क्या कर सकते हैं कि अंजीर को हम रात को पानी में भिगोने के बाद आपको जब सुबह लगता है कि आप इसको अगर नहीं पीना चाहते हो तो आप सिर्फ इसका जो ये अंजीर है सिर्फ आप इसको ही खा सकते हो अगर आप पानी नहीं पीना चाहते, लेकिन पानी आप उसको बाहर मत फेंकिए, आप वो पानी किसी और को घर में पिला सकते हो जिनका कि हीमोग्लोबिन कम है या जिनको डॉक्टर ने बोला हुआ है कि उनका जो ब्लड है वो बढ़ नहीं रहा है या ब्लड बहुत ज़्यादा मतलब उनका गाढ़ा है, तो उनको आप ये दे सकते हो। दूसरा जो ये drink है हमने बनाया है वो है हमारा बीटरूट का juice. बीटरूट का juice बहुत नॉर्मल होता है, बहुत कॉमन है जो कि आपको पता होगा, लेकिन इसको हमें पीना कैसे है, इसको हमें यूज़ करना है नींबू के साथ में।
आपने दिन का खाना खाना है। दिन का खाना खाने के एक घंटे के बाद, खाली पेट नहीं पीना, एक घंटे के बाद आपने क्या करना है कि बीटरूट के juice में आपने डालना है नींबू का रस। नींबू का रस भी आपको कम से कम दो चम्मच भर के डालने हैं, ऐसा नहीं कि आपने दो तीन बूंद डाल दी। अब होता क्या है ना, जो बीटरूट है उसमें होता है iron और जो विटामिन सी होता है वो होता है नींबू में। तो कोई भी एक अच्छा डॉक्टर अगर आपको मिलता है ना, तो वो हमेशा जब भी आपको iron की गोलियां देगा तो वो यही कहता है कि आप iron की गोली को विटामिन सी जैसे फ्रूट्स के साथ यूज़ कर सकते हो या फिर उसके पानी के साथ यूज़ कर सकते हो। तो उससे क्या होता है कि जो iron और विटामिन सी होता है वो मिक्स होने के बाद बहुत जल्दी हमारे शरीर में घुल जाता है और बहुत अच्छे तरीके से हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है। तो ये थी गाइस मेरी टिप आपके लिए, आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।